तो hello guys, welcome to my channel. अगर आपका अकाउंट Airtel payment bank में है और आप अपना अकाउंट का जो है ATM card का अप्लाई करना चाहते हैं या ऑर्डर करना चाहते हैं तो इस वीडियो को last Tak देखते रहिए। मैं स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि कैसे आप Airtel payment bank में ATM card का अप्लाई कर सकते हैं यानी ऑर्डर कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको Airtel thanks application को जो है ओपन कर लेना है। सिंपली आपको नीचे दिख रहा होगा मैनेज, तो सिंपली आपको जो है मैनेज पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको सी your saving accounts आपको दिख रहा होगा ऊपर, तो सिंपली आपको जो है अपना अकाउंट पे जो है क्लिक कर देना है। ओके, उसके बाद आपको डेबिट कार्ड दिख रहा होगा, तो सिंपली आपको डेबिट कार्ड वाले ऑप्शन पे जो है आपको क्लिक कर देना है। तो चलिए मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। आपको यहाँ पे वर्चुअल डेबिट कार्ड मिल जाएगा, ये फ्री में मिल जाता है। उसके बाद आपको अगर फिजिकल डेबिट कार्ड चाहिए तो आपको यहाँ से देखो eco friendly classic debit card आपको ये मिलने वाला है। इसका टर्म एंड कंडीशन पहले देख लीजिए ऑर्डर करने से पहले। तो आप यहाँ से देख सकते हैं सेविंग अकाउंट का जो है ऑर्डर करते हैं अगर सेविंग अकाउंट से आपको 350 रुपया लगेगा। अगर आपका करंट अकाउंट है तो आपको 200 रुपया में हो जाएगा, 199 पे जो हो जाएगा। उसके बाद आपका लिमिट का बात कर लेते हैं, तो अगर आप ई कॉमर्स में ट्रांजेक्शन करते हैं तो 25,000 कर सकते हैं, पोस्ट मशीन से कर सकते हैं 25,000। उसके बाद ATM withdrawal जो है 25,000, मतलब ATM machine से अगर निकालते हैं तो 25,000 आप निकाल सकते हैं पर डे। वहीं पे करंट अकाउंट की बात करूं तो ई कॉमर्स अगर ट्रांजैक्शन करते हैं तो 50,000 कर सकते हैं। उसके बाद पोस्ट मशीन से जो है 50,000 कर सकते हैं और ATM machine से अगर निकालना चाहते हैं तो 50,000 निकाल सकते हैं पर डे। और महीना का बात करूं तो आप जो है करंट अकाउंट में जो है एक बार ही निकाल सकते हो, उसके बाद जो है 21 रुपया प्लस GST आपको कटने वाला है। और अगर आप सेविंग अकाउंट से करते हैं तो आपको 3 बार फ्री मिलेगा पर महीना, और उसके बाद जो है आपको 21 रुपये प्लस GST आपको कटने वाला है। तो ये बहुत ज़्यादा कम लिमिट दिया गया है और जो है आपका चार्जेस बहुत ज़्यादा ही किया गया है। तो आप इसको ऑर्डर अगर करना चाहते हो, अगर आपका ज़रूरी है तो आप ऑर्डर कीजिए, अदरवाइज दूसरा बैंक से भी आप ATM card use कर सकते हो, थोड़ा सस्ता मिलेगा बट ट्रांजैक्शन आपको थोड़ा ज़्यादा मिल जाएगा। अगर आपको ज़रूरी है तो आपको सिंपली जो अपना एड्रेस यहाँ पे चूज़ कर लेना है, उसके बाद जो है I agree कर लेना है, उसके बाद जो है 350 रुपया जो है आपको पे करना होगा। तो सिंपली जो है आपको पे में क्लिक करना है और आपका ऑर्डर जो है पे करने के बाद जो है सक्सेसफुली हो जाएगा। तो मुझे ये ATM card नहीं चाहिए, अगर आपको चाहिए तो आप फिजिकल ऑर्डर कर सकते हैं, 5 दिन के अंदर जो है आपका घर आ जाएगा। तो इससे रिलेटेड आपको कोई डाउट होता है या कन्फ्यूजन है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए, मेरा Instagram ID पे मैसेज कीजिए, मैं आपको जरूर रिप्लाई दूंगा। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को।